कि तो अभी सिक्ट प्रोब्लम करते हैं तो यहां पर एक डाइक को टॉस्ट क्या उन्होंने तो वाट अगेंट इवेंट डाइट नंबर त्री और फॉर टॉर्ण सब ओके तो यहां पर सैंपल स्पेज आपको अथा रेगा यह लिखो एवन फैस्ट आएगा और इवेंट ए राइट इवेंट ए में क्या आएगा नंबर त्री और फॉर टॉर्ण विसको लिखाने तो एनॉफे कितना है वा और टू तो प्रबेद एख क्या आएगा फ़ांग लुखता हूं में एनउफे अपन एनॉफे आएगा एनउफे अपन एनॉफे यह आएगा टू एंड शि तो बड़ हमको find का करना है और अगेंट लिकाए तो अगेंट आया तो डास आएगा याद रुको अगेंट तो पहले डास आएगा ठीक है तो और अगेंट इवेंट डाट नमबर त्री और फोर टर्न सब तो यह अगेंट आएगा और फेवर तो के तो इस वागेंट और इस बाइट डास निकाल आ है प्र on- manner probability of a-1 इसका है 1 by 3 यह जायगा 3-1 पॉन 3 यह आएगा 2 by 3 ठीक है तो बज इसका वाली यह आपर फूट करना है तो प्राबर विडियो यह आ पर फूट करते हैं 2 by 3 और प्राबर विडियो यह है 1 by 3 राइट यह त्री त्री को कट करो यह आएगा 2 ratio 1 ratio में लिखना है एक वरी सिंपल प्राब्लम है अब नग्स प्राब्लम पर जाते हैं उके लास्ट प्राब्लम करते हैं तो यहां पर ओड्स इन फेवर आफ एविनिंग अगेंस भी 3 ratio 2 दिया है ठीक है ए विन्स अटलीस 2 और मोर ठीक है अटलीस 2 मतलब 2 और मोर होता है तो इसके लिए हमको क्या कर रहा है probability अब यह लेते हैं ए विन्स अटलीस 2 तो यानि कि तीन गेम है तो तीन गेम में पहले दो जितेगा तो 3rd गेम भी जितेगा या फिर और और यानि प्लज first and third a जितेगा second b जितेगा और यानी plus first game b जितेगा but second and third a जितेगा या फिर सारे तीनो a जितेगा क्योंकि at least two बोला है at least two मतलब two or more तो यह condition है ठीक है तो इसके लिए हमको probability of a and probability of b निकालना है यह दोनों तो इसके लिए पहले यह a की दिया है इसको break करेंगे odds in favor a कितना है three ratio two अगर a का favor रहेगा तो b के लिए against बनेगा a के लिए जो favor है b के लिए against बनेगा तो odds against b तो इसको पहले एक simple format में कहीं लिखो ठीक है तो अभी probability of a यानि favor में जाना है favor तो favor कितना है उसका three total three plus two five and probability b यानि इसका भी favor ही देखना है ठीक है अगर डास रहेगा तो against में जाना है तो इसके लिए भी favor में जाना है favor में टू आए and total five है ठीक है बद यह निकालना है इसको एक simple format में लिखे इसका क्या favor आ रहा है इसका क्या against आ रहा है और निकालो इसके बाद बी का क्या favor आ रहा है against आ रहा है निकालो इसके बाद यह formula उसकरो और solve करो ठीक है अब इसका करके value समझने आ रहेगा ठीक है तो आब इसके बाद इसका वैडि पूट करते है और solve करते ठीक है तो यहां पर बाद इसका value और यह आएगा 325 और इसका प्राबल वीडियो भी है 2 बैफ 5 और प्राबल वीडियो भी 325 325 और लास्ट सब एक हैं ते युनों गेम उसने जिता है एने तो यह आएगा 325 325 325 टीक्के तो अब यहां पर क्या करो यह 555 यह तीन बार आ रहा है इसको भार निकोलो पेले तो 5 25 25 25 25 यह आएगा 125 तो इसको भार लेलो completely भार 3 2 3 9 9 2 18 और यह पर वह यह आएगा 18 आएगा यह आपर वह यह आएगा बट लास्ट वाला चेंज हो जाएगा क्योंकि वह आपर 3 2 3 2 3 27 ठीक है बाद इसको एड करो और एक एंसर आएगा ठीक है तो वह आएगा 81 आएगा इसको प्राइट करो पूरा वह आएगा 81 अपान 125 ओके तो यह आएगा इसी ठीक है तो फार्ट पार्ड होगे है अमको प्राबब्र विडियो यह मिला है अभी और फाइंड करना है ठीक है वाट अधा अच्वाट पूचा है प्राबबिटी नहीं पूचा है ठीक है तो प्राइब आएगा और नीचे अगेंस का अगर उन्हें आचे बोले रहे थे कि और अगेंस ए वह फाइंड करो एचे बोलते तो ऐसा उल्टा लिखना इसका पहले अगेंस उपर लिखना है नीचे फेवर वह याद रुखू ठीक है बड़ उन्हेंने बोला है और तो यह न यह निकाला था लास्ट टाइम यह आएट्या आपाउं 125 यह बनेगा 125 मैनेच 80 अपाउं 125 तो इको कट करो और क्यल्कुलेट करो तो एक एच्छ्याइगा 41 अपाउं 125 तो अभी ओट्स पेवर आफ यादि उपर फेवर का प्रॉबभीलिटी निचे अगेंस का प्रॉब अपान 125 और प्राबर विडिया ये डाच है 44 अपान 125 ये कट करो तो ये आएगा 81 अपान 44 तो इतको रेशियो में करना है ताट इस एकल टू 81 रेशियो 44 तो ये है तुमारा फाइनल अंसर अच्छे रेगा ठीक है मुझे लगता है तोड़ा complicated problem है ये favor against का conception जो एक simple format में लिको और solve करो ठीक है अभी next problem पर जाते है